आप सभी को नमस्कार। आज आप सभी से एग्जाम टाइम सीरीज में सेमेस्टर परीक्षा के paper contemporary India India after independence पर चर्चा करेंगे, जिसमें विशेष रूप से शॉर्ट क्वेश्चंस 50 वर्ड टू मार्क्स को टू द पॉइंट कैसे लिखा जाए, इस पर बताया जाएगा। इसके साथ ही एमए एंट्रेंस एग्जाम और UGC NET JRF exam PCS exam में इस विषय से संबंधित प्रश्नों को किस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं, उसको practice model paper, exam time series model first, second, third के माध्यम से सोल्व कराया जाएगा। वर्ष 2016-17 के सेमेस्टर एग्जाम में निम्न प्रकार से क्वेश्चंस आए हुए हैं, उसके बारे में हम अब चर्चा करते हैं। हम प्रथम क्वेश्चन पे चर्चा करते हैं, जिसके जो कि शॉर्ट क्वेश्चन है, बीपी मेनन कौन थे, उनकी उपलब्धियां बताइए। तो बीपी मेनन का पूरा नाम बापला पमुनी मेनन था, जो कि आईसीएस अधिकारी, भारतीय प्रशासनिक अधिकारी थे। ब्रिटिश सत्ता के अंतिम वायसराय, तीन अंतिम वायसराय के एक सबसे बड़े संवैधानिक सलाहकार एवं राजनीतिक सुधार आयुक्त के पद पर उन्होंने कार्य किया था, जिसमें लॉर्ड लिनलिथगो, वेवेल और माउंटबेटन के समय में उन्होंने ये कार्य संचालित किया था। इन्होंने मुख्य रूप से भारत विभाजन के काल में राजनीतिक एकीकरण में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही है। सरदार वल्लभ भाई पटेल की अध्यक्षता में रहते हुए रियासतों के एकीकरण में राज्य मंत्रालय के सचिव के पद पर उन्होंने कार्य किया था। इसके साथ ही पाँच सौ पैंसठ रियासतों के विलय का श्रेय भी को दिया जाता है। इन्हें modern architecture of Indian state भी कहा जाता है। उन्होंने राज्यों का एकीकरण किया था। तो इस पे हम ध्यान रखने वाली तीन बातें महत्वपूर्ण हैं। पहली बात हम देखते हैं कि इन्होंने तीन वायसरायों के अंतर्गत एक सर्वश्रेष्ठ संवैधानिक पद पर कार्य किया था और इसके साथ ही दूसरी बात पर विभाजन के काल पर इन्होंने रियासतों के एकीकरण पे उन्होंने कार्य किया था और साथ ही पाँच सौ पैंसठ रियासतों के अंतर्गत उन्होंने राज्य सचिव के पद पर कार्य किया था, रियासतों के एकीकरण के राज्य सचिव। तो तीन पॉइंटों पर मुख्य रूप से ध्यान देना आवश्यक हो जाता है। इसके साथ ही हम अब दूसरे प्रश्न की चर्चा करते हैं। दूसरा प्रश्न, रजाकार पर एक टिप्पणी लिखिए। Write a short note on Razakars. Razakars के संबंध में अगर हम देखते हैं तो हैदराबाद रियासत के बारे में वर्णन करना आवश्यक हो जाएगा। हैदराबाद राज्य में इत्तेहाद उल मुस्लिमीन नामक एक संगठन जो कि कासिम रिजवी के नेतृत्व में रजाकार नाम से अर्ध सैन्य बल जो कि सैनिक बल था गठन किया गया, जिसका कार्य लूटपाट लूटपाट करना, निर्दोष हिंदुओं को मारना और अन्य प्रकार से कार्य करना, जिससे अराजकता बढ़ गई थी। इस संगठन को 13 सितंबर 1948 में भारतीय सेना ने रजाकार सेना को समाप्त कर दिया। पाँच दिन की सैन्य कार्यवाही के अंतर्गत हैदराबाद रियासत का भारत में विलय कर लिया गया। इस विलय के पश्चात इस सेना को, अर्धसैनिक सेना को जो रजाकार थे उनको समाप्त कर लिया गया और भारतीय रियासत में हैदराबाद रियासत को मिला लिया गया। भारतीय राज्य में हैदराबाद रियासत को मिला लिया गया। इस पे कुछ पॉइंट्स की तरफ ध्यान देना आवश्यक हो जाएगा। हैदराबाद रियासत के इत्तेहाद उल मुसलमीन नामक संगठन जो कासिम रिजवी के नेतृत्व था, रजाकार एक अर्धसैनिक बल था। इसके साथ ही 13 सितंबर 1948 को भारतीय सेना ने सैन्य कार्रवाई करते हुए पाँच दिन के पश्चात हैदराबाद रियासत को भारत में मिला लिया। तो इन तीन पॉइंट्स पर अगर फोकस करते हैं तो हमारा ये क्वेश्चंस का आंसर संपूर्ण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना से संबंधित किन्हीं दो नेताओं के नाम बताइए। जब हम गुट निरपेक्ष की चर्चा करते हैं तब देखते हैं गुट निरपेक्ष की स्थापना वर्ष 1961 में की गई थी। गुट निरपेक्ष आंदोलन एक राष्ट्रों की अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो विश्व के किसी भी संगठन, पावर ब्लॉक या गुट के साथ या विरोध में नहीं रहेंगे। इसका वर्णन मिलता है भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल नासिर, युगोस्लाविया से जोसिप ब्रोज टीटो, इंडोनेशिया से डॉक्टर सुकर्णो, घाना से एंक्रुमा ने इस गुटनिरपेक्ष आंदोलन को आरंभ किया था। गुटनिरपेक्ष के विषय में अगर हम चर्चा करते हैं तो मुख्य रूप से इसकी स्थापना का वर्ष, इसके उद्देश्य का वर्णन करना और इसके साथ ही इसको प्रारंभ करने वाले जो पाँच देश थे, स्थापना करने वाले देश थे, उनका वर्णन करना आवश्यक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग के सदस्यों के नाम बताइए पर चर्चा करते हैं। तो इस आयोग का गठन 22 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में न्यायाधीश फजल अली की अध्यक्षता में किया गया था। इस आयोग के तीन सदस्य न्यायमूर्ति फजल अली, हृदयनाथ कुंजरू और के एम पणिकर थे। 30 दिसंबर 1955 को इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। उस रिपोर्ट के प्रमुख प्रावधान राष्ट्रीय एकता, एकता, प्रशासनिक, वित्तीय और भाषा को राज्य का आधार बनाया गया। 1956 में राज्य पुनर्गठन अधिनियम संसद में पारित किया गया। भाषा के आधार पर प्रथम राज्य आंध्र प्रदेश बनाया गया था। तो इस पर हम देखते हैं मुख्य रूप से 22 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में न्यायाधीश फजल अली की अध्यक्षता में इस राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया था, तीन सदस्य, और इसके साथ ही इस अधिनियम को, राज्य पुनर्गठन अधिनियम को उन्नीस सौ छप्पन में पारित किया गया था और इसके साथ ही पहला राज्य भाषा के आधार पर जो बना था आंध्र प्रदेश, उसको बनाया गया था, इसका वर्णन करना अनिवार्य होगा। अब हम इसके नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची के बारे में आप क्या जानते हैं? जब हम इस पर चर्चा करते हैं तो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची भारत की भाषाओं से संबंधित है। इस पे कुल 22 भाषाओं को शामिल किया गया है, इसमें हिंदी, कोंकणी एवं अन्य भाषाएँ सम्मिलित हैं। उन्नीस सौ बयानवे में कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली भाषा को सम्मिलित किया गया। 2003 में बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली भाषा को सम्मिलित किया गया। आपको सेमेस्टर परीक्षा में शॉर्ट क्वेश्चंस और उसके टू द पॉइंट आंसर को किस प्रकार से लिखा जाए इसके बारे में जानकारी दी गई। अब आपको ये ध्यान रखना आवश्यक होगा कि इन टू द पॉइंट्स को नोट्स बना कर लिख लें, जिससे कि आगामी परीक्षा में जैसे एंट्रेंस, एमए के एंट्रेंस एग्जाम, इसके साथ ही यूजीसी नेट जेआरएफ के कंपटीशन के एग्जाम में, इसके साथ ही पीसीएस के परीक्षाओं में या अन्य परीक्षाओं में इसी आधार पर क्वेश्चन बनते हैं जो इससे संबंधित होते हैं, इसी के आसपास होते हैं। यदि टू द पॉइंट्स आप इसको पढ़ रहे हैं और उस पर फोकस कर रहे हैं और उनको अगर नोट्स बना के लिख रहे हैं तो आगामी परीक्षाओं में भी इस तरह से क्वेश्चन के लिए आपके तैयारी में काम आएँगे। इस तरह के आंसर्स को आपको लिखना और नोट्स बना के रखना, टू द पॉइंट को रखना आवश्यक हो जाएगा। इसके साथ ही हम एक टेक्स्ट सीरीज देंगे जिसके माध्यम से आपको प्रैक्टिस मॉडल पेपर बताया जाएगा। प्रैक्टिस मॉडल पेपर मैं आपको दे देता हूं और इसी के आधार पे आप सोल्व करिए कि इसी के आसपास को आपको प्रिपरेशन भी करनी है और पुस्तकों का अध्ययन करिए। और नेक्स्ट वीडियो में आपके ये model paper, practice model paper का आंसर दे दिया जाएगा। और इस चैनल को आप सब्सक्राइब, लाइक करिए जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा छात्राओं को, छात्रों को लाभ प्राप्त हो।